खुद की तुलना किसी और के साथ करना बंद कर दो, तभी आपको लगेगा कि आप सबसे बेहतर हो। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 17 अक्टूबर और 18 अक्टूबर 2022 के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, आपके किस भाव में होगा और उसका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। 17 अक्टूबर का दिन सोमवार का दिन है, सप्ताह का पहला दिन है। कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह साढ़े नौ बजे तक है, उसके बाद अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी, यानी कि ये दिन जो है अहोई अष्टमी का दिन होगा। पुनर्वसु नक्षत्र बना हुआ है इस दिन। शिव नाम का योग है जो शाम को चार बजे तक है, उसके बाद सिद्ध नाम का योग है। दोनों ही योग अपने आप में विशेष हैं। इसके अलावा पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा जो इस दिन के महत्व को बढ़ा रहा है। चंद्रमा मिथुन राशि में है शाम तक, उसके बाद कर्क राशि यानी अपनी राशि में चंद्रमा प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य कन्या राशि में है शाम तक। आज सूर्य का राशि परिवर्तन है। आपके लग्न से निकलकर चंद्र सूर्य जो है वो तुला राशि में गोचर करेंगे। तुला राशि सूर्य की नीच राशि होती है और आपके द्वितीय भाव में केतु के साथ सूर्य युति करने वाले हैं। अब इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है सुबह ग्यारह बजकर उनतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक है। अठारह अक्टूबर का दिन मंगलवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि सुबह साढ़े ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक, उसके बाद नवमी तिथि लग जाएगी। पुष्य नक्षत्र बनेगा इस दिन और जो पूरा दिन और रात्रि तक रहने वाला है। पुष्य नक्षत्र अपने आप में विशेष होता है क्योंकि ये सभी सत्ताईस नक्षत्रों में सर्वश्रेष्ठ नक्षत्र माना जाता है। सिद्ध नाम का योग है शाम पांच बजे तक, उसके बाद साध्य नाम का योग है। दोनों ही योग उत्तम है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में है, सूर्य तुला राशि में है और इस दिन एक और ग्रह का राशि परिवर्तन है जो कि शुक्र है। शुक्र इस दिन राशि बदलेंगे और तुला राशि अपनी राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पहले से सूर्य बैठे हैं, केतु पहले से ही वहां है, तो ये त्रिग्रही योग का निर्माण होगा। अभिजीत मुहूर्त इस दिन सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक है। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे होने वाले हैं। ये rashifal चंद्र राशि पर आधारित है और साथ में बाकी ग्रहों का भी जो है वो साथ है। तो चलिए जानते हैं, पहले 17 अक्टूबर की बात करेंगे।
17 अक्टूबर ये अहोई अष्टमी का दिन है। इस दिन माताएं अपने संतान की उत्तम कामना के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, उनकी लंबी आयु के लिए व्रत करती हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी को अहोई अष्टमी की बहुत सारी शुभकामनाएं। अब राशि की बात करें तो स्वास्थ्य के लिहाज से देखें तो कन्या राशि के लोगों के लिए आज स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा। आप अगर मेहनत का काम करते हैं, आपकी मेहनत का पूरा दिन जाता है, तो आपको बस थोड़ा आराम कर कर के आपको काम करना होगा ताकि आपका स्वास्थ्य जो है वो बरकरार रहे। आज परिवार का सहयोग आपको मिलेगा, जिसकी वजह से आपके मन में बड़ी खुशी रहेगी। इस दिन किसी तरह की तरक्की का योग बना हुआ है। आपने मेहनत की है, मेहनत कर रहे हैं आप, तो उसके जरिए आपको तरक्की मिल सकती है। बैंक से जुड़े अगर आप लेन देन कर रहे हैं तो थोड़ी सावधानी आपको रखनी होगी। और अगर आप किसी समूह में हैं तो ध्यान रखें, समूह के बीच में बैठे हैं, किसी मीटिंग में बैठे हैं तो थोड़ा ध्यान रखना होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आवेश में आकर बिना समझे बिना समझे बूझे अचानक से आप कोई शब्द कह देते हैं और फिर आलोचना के शिकार हो जाते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ ध्यान आपको ज़रूर रखना होगा, सोच समझ कर शब्दों का प्रयोग करना होगा, वरना बिना बात के दिक्कतें हो सकती हैं। किसी नए उद्यम से, किसी नए उद्योग से, किसी नई साझेदारी से जुड़ना चाह रहे हैं तो आज के दिन बचें, आज ना जुड़ें और उस काम से ना जुड़ें जिसमें कई भागीदार हों। अगर ज़रूरत पड़े तो लोगों की राय ले सकते हैं, राय लेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन कोशिश करें कि उस काम से ना जुड़ें जिसमें कई भागीदार हों, यानी कि कई पार्टनर हों। सामाजिक तौर पर आज दिन जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, सक्रिय रहेगा। धार्मिक समारोह के लिए भी आज का दिन बेहतर है। आज आपका जो हंसी मजाक का जो स्वभाव है वो आ, वैसे तो अच्छा है, लेकिन अगर जीवन साथी के साथ हंसी मजाक चल रहा है तो कोई पुराना मुद्दा उभर कर आ सकता है उस चक्कर में, जो विवाद विवाद वाद विवाद का रूप ले सकता है। तो थोड़ा सा यहाँ संयम रखना होगा। कई बार चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती, ना चाहते हुए भी चीज़ें जो हैं वो बदल जाती हैं। इस दिन प्रेम प्रसंग के मामले जो हैं वो ठीक ठाक रहेंगे और घर परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम जरूर हो सकता है, या फिर आपके घर परिवार के लोगों के बीच में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है जहां आपको जाने का मौका मिलेगा। कुछ सरकारी काम है अगर तो वो आसानी से पूरे हो जाएंगे। आज प्रयास करेंगे तो जरूर पूरे होंगे। कार्यक्षेत्र में ठीक ठाक समय रहेगा। अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखें, बस अच्छा कॉन्फिडेंस रहेगा तो आप अपने काम पर पूरा ध्यान भी दे पाएंगे और उनको समय से पूरा भी कर पाएंगे। देखिए, किसी भी तरह की सिर्फ बहसबाजी से बचना है, बाकी तो सारी स्थितियां जो हैं वो आपके कंट्रोल में रहेंगी और धन कमाने के अवसर भी मिलेंगे, नई चीजें भी मिल, देख, देखने को मिलेंगी, नई चीजें सीखने को भी मिलेंगी। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है ना, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम 18 अक्टूबर की बात करें तो एक तो दो दिनों में देखिए दो ग्रहों का राशि परिवर्तन, 17 को सूर्य ने राशि बदली, आपके द्वितीय भाव में आए, 18 को शुक्र राशि बदलेंगे, आपके द्वितीय भाव में आएंगे, तीन ग्रह एक साथ द्वितीय भाव में प्रवेश कर जाएंगे। आज का योग बहुत अच्छा है, पुष्य नक्षत्र है, योग अच्छा है, नक्षत्र बहुत अच्छा है। ये जो नक्षत्र है ये खरीदारी करने के लिए बहुत विशेष माना जाता है। किसी भी तरह की आप खरीदारी करते हैं तो कहते हैं इस दिन की गई खरीदारी आपके घर परिवार में बरकत लेकर आती है। फिर आपको वस्त्र खरीदना हो, किसी तरह का इन्वेस्टमेंट करना हो, मकान, वाहन या किसी भी तरह की खरीदारी हो, या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान ही क्यों ना खरीदना हो। तो इस दिन जो है चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में है। आज कोई परिवार का व्यक्ति आपकी तरफ मदद का हाथ बढ़ा सकता है, जिसकी उन्हें ज़रूरत भी हो सकती है। अब कर्क राशि में जो चंद्रमा है उसका जो एक प्रभाव है, तो आप उस उस इंसान की उतनी मदद करें जितनी आप अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा ना आप आगे बढ़ें, वो आपके लिए भारी पड़ सकता है। आज किसी अच्छे काम के लिए कोई आपकी पीठ ज़रूर थपथपाएगा, जिससे आप बेहद संतुष्ट और आनंद में खुद को महसूस करेंगे। इस दौरान अपने जो बातें हैं, जैसा कि मैंने कहा था तोल मोल कर बोलना है, आपको अपने शब्दों पर ध्यान रखना है, तो उस चीज़ को आज भी आपको बरकरार रखना होगा। इस चीज़ को अगर आप इन दोनों दिन में कंट्रोल कर लेंगे तो अच्छा रह जाएगा, स्थितियां जो हैं वो बेटर हो जाएंगी, लाभ के भी योग बनेंगे। अगर किसी पर आपका धन बकाया है और आप उसे प्राप्त करना चाहते हैं तो आज उनसे आप ज़रूर मांगें, क्योंकि आज उम्मीद है कि आपकी जो बातें हैं वो सुनी जा सकती हैं और आपका धन जो है वो वापस मिल सकता है। दूसरे क्षेत्रों से भी आज पैसा आने का योग बना हुआ है और अगर आप किसी लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आज करें। आज लिया गया लोन आपके लिए अच्छा रहेगा और शीघ्र अतिशीघ्र वो लोन आपका उतर भी जाएगा। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है ना, ये आ, काफ़ी अच्छा रहेगा। जो सिंगल लोग हैं उनको सच्चा प्रेम भी प्राप्त होगा। सामाजिक तौर पर काफ़ी अच्छे रहेंगे, मांगलिक कार्यक्रमों में भी जा सकते हैं। पिता या फिर पिता तुल्य व्यक्ति या उच्च अधिकारी, इनसे सहयोग भी आपको प्राप्त होने वाला है। तो इन दो दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।